बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to literature with W.B. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है A Dance of the Forest by Wole Soyinka. Wole Soyinka पे मैं एक प्रॉपर वीडियो बना चुकी हूँ, इनकी बायोग्राफी, इनके मेजर वर्क्स और साथ ही साथ इनके वर्क्स में जो themes होते हैं ऑलरेडी हम उनको भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आपको ऊपर आई बटन पे ये वीडियो मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक जो है वो दे दूँगी। आज जो हम इनका एक वर्क कवर करेंगे वो है A Dance of the Forest. इसमें हम लोग इसके, अ, करेक्टराइजेशन देखेंगे, प्लॉट देखेंगे, साथ ही साथ post colonial literature में इसकी क्या अहमियत है उसको देखेंगे, हर एक चीज़ इसकी स्टडी करेंगे। तो विदाउट एनी फर्दर डिले आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग प्ले का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। तो ये wole Soyinka का एक masterpiece माना जाता है जो कि इन्होंने लिखा था 1960 में नाइजीरिया की इंडिपेंडेंस पे, जब इनको ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन से इंडिपेंडेंस मिली थी। 1960 में इन्होंने ये लिखा था। अभी जो प्ले है ये कंबाइन है ट्रेडिशनल योरूबा कल्चर की। योरूबा क्या होता है वो मैं ऑलरेडी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ, और साथ में, अ, जो यूरोपियन ड्रामा एलिमेंट्स हैं इन दोनों के कम्बिनेशन से इन्होंने ये प्ले लिखा है और यही इसको यूनिक भी बनाता है। ये जो प्ले है ये एक एलेगोरी है जिसमें कि उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है न्यू गवर्नमेंट को, जो नाइजीरिया की न्यू गवर्नमेंट है डिकोलोनाइजेशन के बाद जो बनी है उसको इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है। लेकिन इसमें जो Soyinka है वो हम लोगों को एक न्यूट्रल ही मिलेंगे, इनका अपना, इन्होंने अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू इसमें शेयर नहीं किया है और ना ही इन्होंने, अ, उसमें हमारे जो अफ्रीका के पोस्ट कॉलोनियल पास्ट है ना तो उसको ग्लोरीफाई किया है और ना ही जो अफ्रीकन लिटरेरी और फिलोसफिकल ट्रेडिशन है ना ही उनको क्रिटिसाइज़ किया है। इसमें पोस्ट कॉलोनियल पर्सपेक्टिव से जो आइडेंटिटी इश्यूज आते हैं उनको इन्होंने एक्सप्लोर किया है और साथ में ये बताया है कि डीकोलोनाइजेशन का मतलब सिर्फ पॉलिटिकल चेंज नहीं होता कि हुकूमत जो है वो बदल गई तो आपको इंडिपेंडेंस मिल गई है, आपको डीकोलोनाइजेशन हो गई है, बल्कि ये तो एक ऐसी चीज़ है जिसमें कि जो पावर जब किसी पे इम्पोज होती है तो उसका क्या इफेक्ट आता है, तो ये हम लोगों को इसमें इस प्ले में बताया गया है। इसमें जो हम लोगों को करेक्टर मिलेगा eshuoro का और साथ में Demoke का, ये उसके रिलेटेड ये वाला जो पॉइंट है ना वो है। और जब हम लोग स्टोरी पढ़ेंगे तो आप लोगों को ये पॉइंट भी क्लियर हो जाएगा। एक्चुअली ये जो प्ले है ना इसमें हम लोगों को दो जनरेशन्स मिलेंगी। जो ह्यूमंस होंगे उन्होंने पहले अपनी एक जनरेशन, अपनी एक ज़िंदगी पहले गुजार ली होगी और उसके बाद दोबारा से उनको दूसरी ज़िंदगी दी जाएगी, ठीक है। और ये प्ले जो है ये इसी के रिलेटेड है, ठीक है, लाइक पास्ट और प्रेजेंट के जो है इसी तरह से उन्होंने जो है वो एक हिसाब से कंपैरिजन किया हुआ है इन सब में। तो इसमें जो हम लोगों को कैरेक्टर मिलेगा Demoke का और rola का, ये जो है ये चश्मदीद गवाह है पावर डायनेमिक के, पास्ट और प्रेजेंट के, क्योंकि इन दोनों का इन्होंने पास्ट भी देखा हुआ है, ठीक है, पास्ट में भी इनके पास ज़िंदगी थी और उसके बाद इनको प्रेजेंट में भी दोबारा से एक ज़िंदगी यानी कि सेकंड जनरेशन है और दोबारा से इनको ज़िंदगी दी गई। तो, अ, इस हिसाब से इन ये जो है ये विटनेसेस हैं।
ये जो प्ले है इसमें इन्होंने इस चीज़ को हाईलाइट करने की कोशिश की है कि ये जो अफ्रीका को इस चीज़ की ज़रूरत है कि वो डीकोलोनाइजेशन के बाद ये जो एक अनकॉन्शियसनेस वाला बिहेवियर है ना पास्ट और प्रेजेंट का, उसको वो रिमूव कर सकें। Soyinka ने नाइजीरियन इंडिपेंडेंस को जो है वो बिल्कुल एक ट्रेजेडी की तरह, इनकी जो इंडिपेंडेंस है ना उसको इसी तरह से सेलिब्रेट किया है। उसमें अफ्रीका के जो पास्ट की ट्रेजेडीज़ हैं उसको भी बताया है, जो प्रेजेंट की ट्रेजेडीज़ हैं उसको भी, भी बताया है। और इन्होंने एक पावरफुल और थॉटफुल जो है वो masterpiece इन्होंने ये क्रिएट किया है। सबसे पहले मैं आपको करेक्टराइजेशन के बारे में थोड़ा बहुत बता दूं। बेशक इसका स्क्रीनशॉट ले लें या अगर आप लोग नोट्स ले रहे हैं तो प्लीज़ इस टेबल को अपने नोट्स में शामिल कर लें, क्योंकि ये जो स्टोरी है, ये जो प्ले है, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड है अपने करेक्टर्स की वजह से ही कि समझ ही नहीं आती यार कौन से करेक्टर ने क्या किया, कैसे किया, क्यों किया, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप अपनी करेक्टराइजेशन किस तरह से डिवाइड कर लेंगे और अपने पास सेव कर लेंगे तो अगर मैं जब आपको स्टोरी सुना रही होंगी ना तो आप अपने रजिस्टर पर बेशक ध्यान रखिएगा, अपने नोट्स पर ध्यान रखिएगा जहाँ पे आपने इन करेक्टर्स को नोट किया हुआ है, तो आपको ईजिली समझ आ जाएगी कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ, ठीक है। बिल्कुल आप इसी तरह से टेबल बनाएं और इनको जो है वो लिख लें। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसमें जो करेक्टराइजेशन हुई है उसको तकरीबन तीन हिस्सों में हम लोगों ने डिवाइड किया है। इसमें हम लोगों को गॉड और गॉडेसेस भी मिलेंगी या स्पिरिट कह लें वो मिलेंगी, गोस्ट मिलेंगे और ह्यूमंस के करेक्टर्स भी हम लोगों को मिलेंगे, ठीक है। अभी जो गॉड है ना, गॉड या फिर स्पिरिट, ये इसमें सबसे पहला हम लोग को करेक्टर मिलेगा हेड ऑफ forest, क्योंकि ये जो पूरा का पूरा प्ले है ना, इसकी जो सेटिंग है वो एक forest में रखी गई है। Forest है, हमें बाहर की सेटिंग नहीं मिलेगी, सिर्फ forest की सेटिंग है। तो हेड ऑफ a forest ये गॉड है, ठीक है, यानी कि forest का जो गॉड है ना उसको हेड ऑफ forest का नाम दिया गया है, जो कि है ओबांजी। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला करेक्टर हम लोगों को गॉड या स्पिरिट्स में मिलेगा, उसमें हमारे पास नेक्स्ट वाली एक स्पिरिट है, यहाँ पे इसको आप गॉडेसेस कह लें, ये है aroni. Aroni जो है इसका एक बहुत बड़ा किरदार है और ये प्ले के स्टार्ट में ही हम लोगों को नजर आएगी, ठीक है, और ये भी स्पिरिट है। उसके बाद जो थर्ड वाली स्पिरिट मिलेगी वो है eshuoro. Eshuoro जो है ये किसी ना किसी का रिवेंज लेने के लिए आएगा, ठीक है, और वो मैं नेक्स्ट आके बताऊंगी किसका रिवेंज लेने के लिए आएगा। और ये एक बहुत अग्रेसिव किस्म का हम लोगों को एक करेक्टर दिखाया गया है, ये स्पिरिट ही, ह्यूमन नहीं है, स्पिरिट है, ठीक है। जो नेक्स्ट वाली स्पिरिट है वो है Ogun. Ogun जो है वो आ, इसमें हम लोगों को जो ह्यूमंस का एक करेक्टर इसमें मिलेगा जो कि प्रोटैगनिस्ट भी होगा, उसको वो बचाएगा। Ogun जो है वो उसको बचाएगा, ठीक है। वो स्टोरी में देखेंगे कि कैसे बचाएगा, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ आपको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको नेक्स्ट जाके कैरेक्टर्स को समझने में आसानी रहे। गोस्ट की तरफ आते हैं अगर हम लोग, तो गोस्ट में जो हम लोगों को मिलेगा सबसे पहला करेक्टर वो होगा the dead man. The dead man, ये डेड मैन हम लोगों को स्टोरी के स्टार्ट में मिलेगा और ये मर चुका है, ठीक है, तभी इसको इसका नाम दिया गया डेड मैन का। और इसको the dead man और the dead women, ये दोनों जो हैं, इन दोनों को aroni, यहाँ पे मैंने बताया था ना, ये जो है aroni, ये इन दोनों को इनकी ग्रेव से निकालेगी, ठीक है, यानी कि इनको इनकी कब्रों से निकालेगी और इन मतलब ये दोबारा से समझ लें कि हिसाब से दोबारा से जिंदा हो जाएंगे, लेकिन गोस्ट टाइप हो जाएंगे और इन दोनों को forest ले जाएगी, ठीक है, इन दोनों को। और ये जो half child है, यहाँ पे हमारे पास half child, ये half child जब पहली इनका जो पहला जन्म था ना इन गोस्ट का, ठीक है, अगर अभी तो जिंदा नहीं है, गोस्ट ही हैं, लेकिन इनकी जो मौत हुई थी वो एक समझ लें कि इनजस्टिस, इनके साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हुई थी, ठीक है। और ये जो है नाइंसाफ़ी की वजह से ही इनको दोबारा से जो है वो एक हिसाब से इनमें गोस्ट की सूरत में इनको दोबारा से वापस लाया जाता है ताकि इनको इंसाफ दिलाया जा सके। और ये जो dead woman है ये उस टाइम प्रेग्नेंट होती है जब इसकी जब इसका कत्ल किया जाता है, इसको मर्डर किया जाता है ना, तो उस टाइम ये प्रेग्नेंट होती है। लेकिन अब क्या होता है, जब ये जब ये लोग फॉरेस्ट में चले जाएंगे ना, तो उस टाइम हम उनके पास एक half child होगा। Half child क्या कि उस टाइम, अब इस टाइम ये जो है, ये जब दोबारा से aroni जो है इन दोनों को जिंदा करके लेके जाती है ना, उस टाइम के साथ ये half child होगा कि वो प्रेग्नेंट नहीं होगी, वो बच्चा पैदा हो चुका होगा, ठीक है, लाइक वो half child है, ओके, प्रेग्नेंट नहीं है, अब वो half child जो है वो पैदा हो गया। तो इसको जो है ये आप लोग समझ लें कि मैं इसीलिए एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ। उसके बाद हम लोग ह्यूमंस के कैरेक्टर्स की तरफ आते हैं। अभी जो ह्यूमंस के कैरेक्टर्स हैं ना, इनको पास्ट में एक दफ़ा ये लाइफ गुजार चुके हैं, अब ये प्रेजेंट में है और इनको दोबारा से ज़िंदगी दी गई है, ठीक है। और ये जो है सबसे पहले हमारे पास कैरेक्टर है Demoke, इसको जो है प्रोटैगनिस्ट भी हम लोग कह सकते हैं कि जो है ये प्रोटैगनिस्ट होगा प्ले का। और ये जो है ये एक पोइट है और एक कार्वर है। दरख्तों पे नक्शो निगार करते हैं ना, उसको हम लोग कार्वर कहते हैं, ठीक है। तो ये जो है अपने पुराने जो पुराने जन्म में भी पोइट था और कार्वर था, और अब भी ये जो है ये ये अब जो है ये एक कार्वर ही है। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट वाला कैरेक्टर है वो है Adenebi. Adenebi जो है ये अपनी पास्ट लाइफ में भी कोर्ट हिस्टोरियन था, ठीक है, कोर्ट हिस्टोरियन था, और अब भी ये कोर्ट हिस्टोरियन ही है। अब जो प्रेजेंट वाली लाइफ है ना, इसमें भी कोर्ट हिस्टोरियन ही है। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट वाला कैरेक्टर है वो है rola का कैरेक्टर। प्रेजेंट लाइफ में, यानी कि जो अब जहाँ पे प्ले जब स्टार्ट होगा, प्रेजेंट लाइफ में ये एक rola का कैरेक्टर है और यहाँ पे ये एक प्रोस्टिट्यूट है, ठीक है। जो पास्ट लाइफ में इसका कैरेक्टर था ना, पास्ट लाइफ में इसका नाम था madame tortoise और ये एक क्वीन थी। क्वीन किसकी थी, नाम जो है वो आप लोग लिख लें, mata kharabiu की, ठीक है, mata kharabiu की। ये किंग था उस टाइम का, ये उसकी क्वीन थी, ओके। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट वाला कैरेक्टर है ह्यूमन में वो है Agboreko. Agboreko जो है ये एक प्रॉफिट है, कैरेक्टर कह लें जो कि फ्यूचर को प्रिडिक्ट करता है, ठीक है। अब ये जो सारे के सारे ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं ना, ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं, इन सब का हाथ है इन दोनों के कत्ल में, ठीक है, इन दोनों के कत्ल में इन सब का हाथ है और इसीलिए इनको दोबारा से ज़िंदगी दी गई है ताकि वो अपनी जो पास्ट में उन्होंने गुनाह किए हैं, जो मिस्टेक्स किए हैं, जो सिंस किए हैं, उनको वो ठीक कर सकें, उन पर वो रिपेंट कर सकें, ठीक हो गया। उम्मीद है आपको कैरेक्टर्स की समझ आई होगी। नेक्स्ट अगर हम लोग कैरेक्टराइजेशन की तरफ दोबारा से जाएं तो वही चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी स्टोरी को समझने के लिए थोड़ा बहुत कैरेक्टर के बारे में दोबारा से पढ़ लेते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास कैरेक्टर है वो है कैरेक्टर ऑफ Demoke. इसको जो है मैंने बताया कि पहले जो था ये पोइट था, किसके दौर में, mata kharabiu के दौर में। माटा mata kharabiu जो है ये किंग है और ये जो खराबी है ना, ये खराबी से निकला है लफ्ज़ और सारी की सारी खराबी इसी की वजह से पैदा हुई है, ठीक है। <laughs> तो आपने कहा कि पेपर में नहीं लिखना, I was just kidding, ठीक है। तो ये लेकिन सिर्फ इसका नाम याद रखें कि mata kharabiu के टाइम में ये जो था ये एक पोइट था, ठीक है। और इसको जो था वो एक हाईली स्किल भी था, ये कार्वर भी था, ठीक है। कार्वर मैंने बता दिया कि क्या होता है कि वो लोग, वो ऐसा इंसान जो कि दरख्तों पे नक्शो निगार करता है ना, उसको हम लोग कार्वर कहते हैं, ठीक है। अब ये जो है उसके, अब, अब ये जो है ना इसकी कार्विंग की जो स्किल्स है वो नाइजीरियन कल्चर में बहुत ज़्यादा ना प्रेज किया जाता है उसको, शायद इसीलिए भी इस प्ले में Soyinka ने इस चीज़ को ऐड किया है। ये जो प्ले है ये योरूबा ट्रेडिशन और यूरोपियन एलिमेंट से मिलकर बनी है, तो हम लोगों को कुछ यूरोपियन एलिमेंट्स मिलेंगे और कुछ योरूबा ट्रेडिशनल के उनके कल्चर के कुछ एलिमेंट्स मिलेंगे और ये एक योरूबा ट्रेडिशन है, ठीक है। अभी जो Demoke है ना वो प्रोटैगनिस्ट भी है प्ले का, कंसिडर इसको किया जा सकता है। और इसने जो है एक्सीडेंटली कत्ल किया था किसका, oremole का, ठीक है। oremole इसका कैरेक्टर माइनर है क्योंकि कत्ल हो गया था तो बाद में इसका कोई इतना खास जिक्र नहीं आया तो मैंने उसमें इसको ऐड नहीं किया। तो यह oremole है। oremole जो है इसका इसने कत्ल कर दिया था, किसने, Demoke ने इसका कत्ल किया था, ठीक है। अब ये जो है जो eshuoro मैंने बताया था ये स्पिरिट है, ठीक है, स्पिरिट है। और मैंने बताया कि बड़ी अग्रेसिव सी एक स्पिरिट है और ये रिवेंज लेने के लिए आती है। ये रिवेंज oremole का ही लेने के लिए आती है, Demoke से ये oremole का रिवेंज जो है वो लेने के लिए आती है।
क्योंकि कुछ लोगों का ये मानना था Demoke ने oremole का इसीलिए कत्ल किया क्योंकि oremole जो था वो इससे ज़्यादा स्किलफुल था, तो उसने जेलसी में आकर उसको कत्ल कर दिया, ठीक है। इसीलिए जो eshuoro है वो उसका बदला लेने के लिए आता है, लेकिन जो Ogun है वो उसको जो है वो बचाता है, प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट वाला कैरेक्टर है वो है कैरेक्टर ऑफ डेड मैन। अभी जो डेड मैन है ना, ये एक ब्रेव सोल्जर था, किसकी आर्मी का, mata kharabiu की आर्मी का। और ये जो है ये अपना mata kharabiu का हुक्म मानने से इनकार कर देता है कि नेबरहुड स्टेट से जाके जंग नहीं लड़ सकता, क्योंकि इसका ये मानना था कि ये जो है ये एक नाइंसाफ़ी वाली बात है कि हम लोग जाके उनसे लड़ना शुरू कर दें, तो इसलिए वो ना इसके हुक्म मानने से इनकार कर देता है और यही जो है इसका यही वजह बनती है इसके कत्ल की भी। कुछ लोग कहते हैं कि इसको पानी में डुबो के मार दिया गया और यहाँ पर जो है ये मेंशन है कि इसको बहुत सस्ते दामों में स्लेव डीलर्स होते हैं ना उनको बेच दिया गया और उन्हीं के हाथों से इसका कत्ल हुआ। और स्टार्ट में ही हम लोगों को प्ले के मिलेगा कि एक जो aroni है, ठीक है, aroni मैंने बताया था ना कि गॉडेसेस है, ये गॉडेसेस जो है वो दोबारा से इसको उसकी कब्र से निकालेगी, ठीक है, इसकी प्रीवियस लाइफ में जो इसके साथ बुरा हुआ ताकि वो इसको जस्टिस दिला सके। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है कैरेक्टर ऑफ dead women. अभी जो डेड वुमेन है ये प्रेग्नेंट वाइफ है किसकी, डेड मैन की, और ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा मिन्नतें करती है जाके mata kharabiu के कोर्ट में और इसकी क्वीन से भी जाके, जो मैंने बताया था ना madame tortoise, उससे जाके काफ़ी ज़्यादा मिन्नतें करती है कि मेरे हस्बैंड को बख्श दिया जाए, वो मतलब उसको माफ़ कर दिया जाए, उसको कत्ल ना किया जाए। लेकिन क्या होता है कि इसको भी उसी के साथ कत्ल कर दिया जाता है, अपने हस्बैंड के साथ इसको कत्ल कर दिया जाता है। और जो aroni है बिगिनिंग ऑफ द प्ले हम लोगों को मिलेगा कि दोनों को दोबारा से इनकी कब्रों से निकालेगी। उसके बाद character of the head forest. Head forest जो है ना ये अबांजी है और ये जो है गॉड है इसके हिसाब से इस प्ले में। और यही जो है जो फोर मेन कैरेक्टर्स थे इसके, ह्यूमन जो फोर कैरेक्टर्स थे, जो मैंने पीछे बताया कि ह्यूमंस जो फोर कैरेक्टर्स थे, उनको उनकी रॉन्ग डूइंग्स में उनके, उनके गुनाह उनको याद करवाने के लिए जो भी कुछ हो रहा होता है फॉरेस्ट में वो सब कुछ इसी के हुक्म से हो रहा होता है, इसी ने कहा होता है। और ये जो कैरेक्टर थे हम लोगों को जो डेड मैन और डेड वुमेन चाहता था कि उनको इंसाफ मिले, ठीक है, और वो अपने जो इंसान है वो अपनी गुनाहों पे जो है वो शर्मिंदा हों, रिपेंट करें उस पर और अपने मतलब माफ़ी मांग लें उस पर, लेकिन होता ऐसा कुछ भी नहीं है वैसे। उसके बाद कैरेक्टर ऑफ rola हम लोगों को मिलेगी। ये rola जो कैरेक्टर है पास्ट वाली लाइफ में इसका नाम था madame tortoise और ये जो है ये क्वीन है और फिलहाल ये जो है ये एक प्रॉस्टिट्यूट है, ठीक है। और इसकी जो मेन रीज़न है ना, यही मेन रीज़न थी, वैसे मेन रीज़न यही थी डेड मैन और डेड वुमेन के मरने की ना पीछे मेन रीज़न यही थी। और मेन रीज़न क्या थी, ये जो mata kharabiu है ना, ये बंदा, इसकी असल क्वीन नहीं होती है, इसने अपने नेबरहुड स्टेट से जिसके साथ वो जाके कहता है ना वो डेड मैन को जाके उनके साथ जंग करो, ये उसी की क्वीन है। उसने अपने नेबरहुड से ना इस क्वीन को चुराया हुआ है और इसी वजह से वो जो डेड मैन है, जो सोल्जर था, कमांडर जो था, उसी ने मना कर दिया कि मैं जंग नहीं लड़ूंगा और इसकी वजह से बस बेचारे का कत्ल हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, हमारे पास जो कैरेक्टर है वो है Adenebi का। Adenebi जो है ये कोर्ट हिस्टोरियन है, mata kharabiu की कोर्ट का, ठीक है। और ये भी एक करप्ट किस्म का इंसान था, इलीगल पेमेंट्स वगैरह करता था और इसी ने उनको उसको बेचा था, ठीक है, dead man को ना इसी ने बेचा था। उसके बाद अदर कैरेक्टर्स की अगर हम लोग बात करें तो उसमें हम लोगों को eshuoro का कैरेक्टर मिलेगा और साथ में जो eshuoro है मैंने बताया कि ये oremole का रिवेंज लेने के लिए आता है और जो हमारे पास Agboreko है ये प्रॉफिट था, ठीक है। मैंने बताया था ना ये प्रॉफिट था, वो इंसान जो कि प्रिडिक्ट करता है फ्यूचर को। और साथ में एक और यहाँ पे कैरेक्टर था Ogun का। Ogun जो है वो भी एक स्पिरिट है, forest की स्पिरिट है और वो जो है वो Demoke को प्रोटेक्ट करती है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं इसकी स्टोरी लाइन की तरफ। तो ये जो है ना ये स्टार्ट होता है दो characters dead woman और dead man से। और इसको जो है वो aroni जो है गॉडेसेस जो थी aroni, वो इन दोनों को समन करती है इनकी ग्रेव से, ठीक है। और इनको कहती है कि आके फेस्टिवल अटेंड करें, ठीक है, फेस्टिवल अटेंड करें जो जंगल में हो रहा है। मैंने बताया इसकी सेटिंग जो है वो forest में, और forest में एक फेस्टिवल है और फेस्टिवल को अटेंड करने के लिए ये इन दोनों को उनकी ग्रेव से समन करती है और अपने साथ लेके जाती है, ठीक है। और ये जो है इनको forest में वापस लेके जाती है, क्यों? क्योंकि इनके साथ गलत हुआ होता है इनकी प्रीवियस लाइफ में, किसकी वजह से? Demoke, Adenebi, rola और Agboreko की वजह से, ठीक है। अब ये जो Demoke है वो एक टैलेंटेड कार्वर भी है और एक पोइट भी है। Adenebi जो है वो एक कोर्ट हिस्टोरियन है। rola जो है वो एक प्रोस्टिट्यूट है, पास्ट लाइफ में madame tortoise थी। और जो Agboreko है ये एक सूथ सेयर है या फिर एक प्रॉफिट है जो कि फ्यूचर को प्रिडिक्ट करता है। अब dead man और dead women जो है ना ये कपल थे और mata kharabiu में, और जो dead women जो dead man है वो mata kharabiu की आर्मी में था और ये जो नेबरहुड ट्राइब से जो है वो फाइट करने के लिए मना कर देता है और इसकी और जिसकी वजह से इसको कत्ल कर दिया जाता है। इसकी जो बीवी है वो भीख भी मांगती है मर्सी के लिए कि हम लोगों को छोड़ दिया जाए, लेकिन उसको भी इग्नोर कर दिया जाता है और उन दोनों को कत्ल कर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन दोनों के साथ जो है पास्ट लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़्यादती होती है। अब aroni जो है ये जो ह्यूमंस के कैरेक्टर्स ऊपर बताए थे, इन चार के कैरेक्टर्स आपने लाजमी याद रखने हैं क्योंकि स्टोरी सारी की सारी इनकी है। इन चारों को इसीलिए वो दोबारा से वो इनको भी forest में बुलाया जाता है फेस्टिवल अटेंड करने के लिए, ताकि वो अपनी ना पास्ट के सिंस पे जो है वो अशेम्ड हो सकें, ठीक है, उनके अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें। अब यहाँ पे जो हेड forest है ना, हेड forest जो मैंने बताया था ओबांजी, वो भी एक ह्यूमन की शक्ल में आ जाता है, ठीक है, और ताकि वो इन सबको ना देख सके। और जो aroni है वो सारी की सारी इसको स्टोरी सुनाती है जो भी पास्ट में इन लोगों ने किया होता है ना, वो सारी की सारी इसको स्टोरी सुनाती है। और ये जो forest head है ना, क्योंकि ये ह्यूमन की शक्ल में आ गया है तो ये जो है इन सारे ह्यूमंस को लेके आता है, जो ऊपर वाले चार ह्यूमंस थे ना, इनको लेके आता है कि आप लोग ना आएँ welcome dance में ना, हम लोग ने dead woman और dead man की डांस में जो उनका welcome dance है ना, उसमें आप लोग भी आकर शिरकत करें, उनको इनवाइट करता है, वो लोग इसके साथ आ जाते हैं। उसके बाद एक ना फाइट होती है टू गॉड्स के दरमियान, यानी कि eshuoro के दरमियान और Ogun के दरमियान। और जो Demoke है ना वो फॉलो करता था Ogun को, ठीक है, जो कि कार्वर है, ठीक है। और ये जो Ogun है ना ये भी फेस्टिवल में होता है उस टाइम। तो इन दोनों की ना लड़ाई होती है क्योंकि जो eshuoro होता है वो कहता है कि मैंने ना इसको Demoke को मैंने मार देना है, अपना रिवेंज लेना है, क्योंकि इसने oremole को जानबूझ के मारा था, लेकिन उसने जेलसी में आकर उसको मारा, तो मैंने अब इसका उसका बदला लेने के लिए मैं आया हूँ। बहुत अग्रेसिव किस्म की ये स्पिरिट है। जो Ogun है वो कहता है कि जो भी किया ना Demoke ने वो मेरे कहने पे किया, ठीक है, लाइक उसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा होता है कि Demoke ने जो भी किया वो मेरे कहने पे किया और तुम इसको नहीं कत्ल कर सकते ना।
अब क्या होता है forest में ट्रायल्स जो है ना वो शुरू होते हैं। कैरेक्टर्स को जो है उन सबको उनकी जो पास्ट के सीन्स है ना वो बताए जाते हैं कि उन्होंने क्या क्या किया। जो aroni है ना वो forest head के साथ होती है, जो दूसरी स्पिरिट्स है ना वो भी इन सब के साथ होती हैं कोर्ट में ही, ठीक है। एक हिसाब से जो है वो एक अदालत लग चुकी है और सारे जो है वहीं पे हैं। अब जो dead women है ना वो क्योंकि प्रेग्नेंट होती है जब मरी थी, मैंने बताया कि जब उसका जब उसका मर्डर होता है तो उस टाइम वो प्रेग्नेंट होती है, तो वो जंगल में ही एक बच्चे को जन्म दे देती है और उसको half child का नाम दिया गया, क्योंकि ये जो बच्चा है ना ये एक डेड वर्ल्ड से भी ताल्लुक़ रखता है और एक लिविंग वर्ल्ड से भी ताल्लुक़ रखता है, तो इन दोनों इस, इसको नाम दिया जाता है half child का। वो जो eshuoro है वो Ogun पे भी गुस्सा होता है और क्या कोशिश करता है कि इस सेरेमनी को ना ख़राब करने की कोशिश करे और वो half child को ना चुरा लेता है वहाँ से, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि जो Demoke है ना वो उसको रेस्क्यू करता है half child को और वापस जाके dead women को दे देता है। अब क्या होता है कि ये जो गैदरिंग सारी की सारी हुई थी वो तो इसलिए हुई थी ना कि ताकि ह्यूमंस को उनकी जो भी उन्होंने पास्ट में मिस्टेक्स की हैं, मिसडीड्स की हैं, उन सब पे उनको रिपेंट करवा सके ना कि माफ़ी मांग लें जो कुछ भी उन्होंने माजी में गुनाह किए उन सबको जो है वो उन सब की माफ़ी मांगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता और ये जो forest head है वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट होता है कि ह्यूमंस जो है ना, और वो एक अफसोस करता है कि ह्यूमंस कभी नहीं बदल सकते, वो अपनी पास्ट की गलतियों से कभी कुछ नहीं सीख सकते और वो एक बेटर इंसान कभी बन ही नहीं सकते, ठीक है। जो फाइनल एक्ट है वो हम लोगों को eshuoro का एंगर दिखाया जाता है। उसमें eshuoro जो है वो फोर्स करता है Demoke को, ठीक है। Demoke को कहता है कि वो ना एक स्टैचू पे चढ़ जाए, ठीक है, और उसको जो है वो एज अ सेक्रीफाइस उसकी जो है वो एक हिसाब से बलि चढ़ाने वाली बात है, उसकी बलि चढ़ा दी जाए और इसको इसमें ना वो आग लगा देता है, ठीक है, उस स्टैचू पे उसको चढ़ा के ना उसको आग लगा देता है। लेकिन जो Ogun है वो उसको रेस्क्यू कर लेता है। Ogun Demoke को रेस्क्यू कर लेता है, लेकिन जब उसको रेस्क्यू करता है तो Demoke जो है वो नीचे उसको उतारता है ना, तो Demoke जो है वो बेहोश हो जाता है। लेकिन जब वो अपनी होश में आता है उसके बाद उससे जो सवालात किए जाते हैं उस इवेंट के मुतालिक, तो वो उसके जवाब जो है वो नहीं दे पाता है, जिसे हम लोगों को ये पता चलता है कि उसने इस सारे अमल से भी कुछ भी नहीं सीखा और ख़ुद को वो इम्प्रूव नहीं कर सका, ठीक है। तो ये जो था वो सारी प्ले की summary थी। उसके बाद अगर हम लोग themes की बात करें जो कि इसमें हम लोगों को मिलेंगे, तो सबसे पहले हमारे पास जो थीम है वो है parallels between the past tradition and present. अभी जो प्ले है ये Soyinka ने उस वक्त लिखा था जब इनको ये लगा कि हमारी जो कंट्री है ना उसको इस चीज़ की ज़रूरत है कि वो अपने कल्चरल heritage को वो भूले नहीं, ठीक है, अपने कल्चर को एक हिसाब से कल्चर की याद दहानी के लिए उन्होंने ये प्ले लिखा। और इसमें हम लोगों को हर एक लिविंग कैरेक्टर्स जो ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं वो इसको एक यूनिक आइडेंटिटी हम लोगों को हर हर एक की मिलती है, ठीक है। स्टोरी में जो स्टोरी है वो तो हाईलाइट करती है कि उस, उन्होंने जो भी पास्ट में सिंस किए, उसके जो भी उन्होंने गलत काम किए, उन सबको उन्होंने हाईलाइट किया। इसमें जो हम लोगों को ह्यूमन कैरेक्टर्स मिलते हैं, चारों के चारों कैरेक्टर्स, इनमें हम लोगों को बताया गया कि इनको ना पा, इनके पास्ट के एक्शन से कन्फ्रंट करवाया गया, भले वो अच्छे थे या बुरे थे, सामना करवाया गया ना कि देखिए आप लोगों ने क्या किया था अपने पास्ट में। और साथ ही साथ इसमें ट्रेडिशनल आर्ट को भी एक हिसाब से इंगेज करवाया गया है और यानी स्कल्पचर को, वो ना वही नक्शो निगारी वाली बात आ जाती है कि जो Demoke था वो एक कार्वर था, तो ये एक ट्रेडिशनल किस्म की चीज़ आ जाती है इसमें।
अपने इस प्ले में इन्होंने कंट्रास्ट करवाया प्रेजेंट का और पास्ट का, और साथ में लिविंग लोगों का भी, जो ह्यूमंस थे उनका भी, जो डेड हैं, जो मर चुके हैं उनका भी, दोनों का आपस में कंट्रास्ट करवाया इन्होंने। और एक जो सेटिंग थी प्ले की वो हम लोगों को मिलती है 1960 की, उस टाइम जब नाइजीरिया को इंडिपेंडेंस मिली थी और नाइजीरिया की इंडिपेंडेंस के सेलिब्रेशन में इन्होंने अपना ये प्ले लिखा था। अपने इस प्ले में इनका ये एम था कि ये एक ट्रू नेचर दिखा सकें नाइजीरियन गवर्नमेंट की और लोगों को इस बात के लिए अर्ज कर सकें कि ये लोग जो हैं इंडिपेंडेंस के लिए अपनी जो हकीकी एक जज्बा है ना इनका, उसको वो ना खोएं। इन्होंने अपने इस प्ले में जो लेसन हम लोगों को देने की कोशिश की है ना, इनका ये कहना था कि एक लिबर्टी जो होती है ना, वो उसमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं कि जो पास्ट की मिस्टेक्स हैं उनको ठीक किया जाए और जो इंटरनल इश्यूज आ रहे हैं ना उनका सामना किया जाए, तभी तो न्यू जनरेशन के लिए बेटर फ्यूचर को तैयार किया जा सकता है। ये नहीं है कि पास्ट की मिस्टेक्स को भी ठीक नहीं करना और जो इंटरनल इश्यूज चल रहे हैं, जो मौजूदा हालात चल रहे हैं उसको भी ठीक नहीं करना, तो इस तरह से न्यू जनरेशन के लिए कोई भी बेटर फ्यूचर जो है वो नहीं मिलेगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है historical, moral and political aspect in a dance of the forest. अब इसमें जो है ये प्ले परफॉर्म किया गया था नाइजीरिया के इंडिपेंडेंस डे पे, ठीक है। और इसमें एक, क्योंकि वो बिल्कुल एक चैलेंज था नाइजीरियन पॉलिटिक्स के लिए, हिस्टोरिकल ट्रेडिशन के लिए। इनकी जो कोशिश थी वो ये थी कि वो ये बता सकें कि जो नाइजीरियंस हैं ना, इन्होंने अपनी एक ज़िम्मेदारी लेनी है। अब अब ये लोग आज़ाद तो हो गए हैं ना, लेकिन अब ये ज़िम्मेदारी लें कि जो सोशल इश्यूज इस टाइम वो उनको फेस कर रहे हैं उनको ठीक करने की कोशिश करेंगे। अपने इस प्ले में इन्होंने लोगों को ये वार्न करने की कोशिश की है कि अगर ये लोग बेदार नहीं हुए ना तो हिस्ट्री खुद को खुद ही रिपीट करेगी और दोबारा से वही वो सेम मिस्टेक्स करेंगे जो वो पास्ट में कर चुके हैं। Ogun जो कि एक गॉड या फिर स्पिरिट हम लोग कह लें, ये जो था इस प्ले में ये इमर्ज किया गया है, मतलब एक ऐसा एक ऐसा हम लोग को कैरेक्टर दिखाया गया है जो कि ना एक क्रिएटर भी था और एक डिस्ट्रॉयर भी था। इसमें ये वाला हिसाब आ गया कि कुछ बाज़ दफ़ा गॉड जो है वो अपनी नफ़रत करने वालों को सज़ा देते हैं और अपनी वो जिनसे मोहब्बत करते हैं उनको वो प्रोटेक्ट करते हैं। तो इसी की इसकी एग्जांपल जो थी ना वो उसी के साथ थी। और Soyinka ने जो सजेस्ट किया है that what is good can also be bad, जो अच्छा होता है ना वो बुरा भी हो सकता है, ठीक है। और ये जो है मॉरलिटी की एक कॉम्प्लेक्स नेचर को भी रिफ्लेक्ट करता है। Soyinka का जो एम था वो ये था कि वो अपने इस प्ले के थ्रू एक्सप्लोर कर सकें एक अनप्रेडिक्टेबल फ्यूचर को और लोगों को रिमाइंड करवा सकें कि जो कॉलोनियल पास्ट था ना उनका, उसको वो ना भूलें, उसको भी वो याद रखें। इस प्ले में जो हम लोगों को कैरेक्टर देखने को मिला है डेड मैन और डेड वुमन का, वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं पास्ट की लाइफ को, ठीक है। लेकिन जो half child था वो सिंबलाइज किसको कर रहा है, फ्यूचर को। अपने इस प्ले के थ्रू इन्होंने करप्शन वाले थीम को भी एक्सप्लोर करने की कोशिश की है और साथ में इन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि यूरोपा सोसाइटी में किस तरह से करप्शन को हाईलाइट किया जाता है। लाइक नाइजीरिया की पॉलिटिकल सिस्टम को इन्होंने यहाँ पे हाईलाइट किया है और साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि किस तरह से हर एक एस्पेक्ट में नाइजीरियन पीपल की ना, नाइजीरियन लाइफ में हर एक एस्पेक्ट में हम लोग को करप्शन देखने को मिलेगी। जॉब लेनी है तो करप्शन दे दो, कोई मसला नहीं है। इनके इस प्ले में जो हम लोग को डांस स्टाइल में देखने को मिलेगी, जो स्टार्ट में था ना कि वेलकम डांसिंग करनी थी डेड मैन की और डेड वुमेन के लिए, ठीक है। उसकी जो है ये किसको रिवील कर रहा है, इंटरनल स्ट्रगल्स को जो नाइजीरियन पीपल ने की थी ना सेलिब्रेटिंग देयर इंडिपेंडेंस, उसको वो कर रहा है। लेकिन पॉजिटिव पॉइंट की पे फोकस करने की बजाय Soyinka की ये कोशिश थी कि ऑडियंस को ना उनके पास्ट के बारे में बताया जाए।
और उनको पॉवर्टी और इनइक्वालिटी जैसे इश्यूज़ के बारे में बताया जाए कि ये भी एग्जिस्ट करते हैं, क्योंकि अगर ये इन इश्यूज़ को रिसर्फेस ना किया गया तो ना इनको एड्रेस किया गया तो ये इश्यूज़ जो हैं वो आगे जाके इनके लिए मुश्किलात खड़ी कर सकते हैं। नेक्स्ट वाला जो थीम हम लोगों को देखने को मिलेगा वो है ट्रॉमा एंड रीजनरेशन। अब इस प्ले में जो है वो दिखाया गया है कि एक इमोशनल ट्रॉमा से भी लोग गुजरे हैं, वो लोग जो लिविंग जो कैरेक्टर्स थे वो, और कुछ पास्ट के टॉर्चर, ठीक है, जो कि कॉज बने उनकी ग्रीफ का यानी कि गम का। जो फॉरेस्ट हेड है वो अंडरस्टैंड कर सकता था उनकी पेन को और वो हेल्प करना चाह रहा था कि वो ना इनके वाउंड्स को उनको हील अप कर सके, ठीक है, जो कि उनको पास्ट में जो कुछ भी हो चुका ऐसे ही जो कि हर्ट करता है उनको, तो वो उनको मूव ऑन करवा सके उनसे। उसकी ये विश थी कि पास्ट के एक्सपीरियंसेस के थ्रू वो खुद को इम्प्रूव कर सकें। और साथ में जो डेड कपल था, इसने जो पार्टिसिपेट किया है लिविंग कैरेक्टर्स के साथ, वहाँ पे जाके वो जब उन्होंने पार्टिसिपेट किया, इसको किसको हाईलाइट करता है, the impact of past actions on the present, ठीक है, यानी कि जो पास्ट के जो एक्शंस हो चुके हैं ना, उस पर उनका प्रेजेंट पे क्या असर पड़ेगा, ये उसको हाईलाइट करते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है post colonial reading of the play. अगर हम इसको पोस्ट कॉलोनियल नज़र से देखें इस प्ले को, तो उसमें हम लोगों को क्या नई चीज़ें देखने को मिलेंगी ये देखते हैं। कॉलोनियलिज्म की हम लोगों ने क्या डेफिनेशन की थी, सिंपल सी अगर डेफिनेशन करें तो क्या होता है कि कोई भी ना आके एक ताकतवर यानी कि ऐसी पावर जो कि किसी पे आके रूल करना शुरू कर देती है ना, किसी डिपेंडेंट एरिया या फिर लोगों पे आके रूल करना शुरू कर दे अगर एक पावर, तो उसको हम लोग कॉलोनियलिज्म बोलेंगे, ठीक है। अब डिफरेंट स्कॉलर्स ने जो हैं वो अपने post colonial literature में हाईलाइट्स करने की कोशिश की है कि आइडेंटिटी को, प्री कॉलोनियल लिटरेचर को डिफरेंट पर्सपेक्टिव से। 1970 से पोस्ट जो डेफिनेशन है पोस्ट कॉलोनियलिज्म की वो एक्सपैंड होना शुरू हो गई। उसमें पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स को भी शामिल किया गया, कल्चरल को, लिंग्विस्टिक्स, यानी कि इन सब के जो इफेक्ट कॉलोनाइजेशन की वजह से जो भी इफेक्ट पड़े इन सब चीज़ों पे, उसमें मतलब पोस्ट कॉलोनियल की जो डेफिनेशन है ना उसमें ऐड करना शुरू कर दिया कि पोस्ट कॉलोनियल की जो डेफिनेशन है वो क्या होगी, लाइक कि किन किन चीज़ों पे असर आया। इसी चीज़ को तो हम लोग स्टडी करते हैं ना पोस्ट कॉलोनियल में कि हमारी आइडेंटिटी पे क्या आया, या कल्चर में क्या आया, लैंग्वेज पे क्या आया, क्या इम्पैक्ट आया, ठीक है। तो ये एक्सपैंड हो गई है नाइनटीन सेवेंटी से पोस्ट कॉलोनियलिज्म की डेफिनेशन है उसको एक्सपैंड कर दिया गया, यानी कि इन सब चीज़ों को ऐड कर दिया गया उसमें। और जो पोस्ट कॉलोनियलिज्म है ना, इसमें एग्जामिन किया जाता है उन लोगों के कल्चर को जो कि प्रीवियसली कॉलोनाइज्ड प्लेस थी ना, जिसमें न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अमेरिका और अफ्रीका आ जाते हैं, इन सब के कल्चर को एग्जामिन किया जाता है कि पहले जो था वो कल्चर क्या था और अब क्या कल्चर है इनका। क्योंकि पहले तो देखिए ना कि यूरोपियन ट्रेडिशन थी, यूरोपियन ने उन पर कब्जा किया, वही हुकूमत कर रहे थे, तो वो एरिया जहाँ पे यूरोपियन की जो था उन्होंने रूल किया है, अब उनका कल्चर पहले क्या था, कॉलोनाइजेशन के टाइम पे क्या था और अब क्या उनका कल्चर है। अफ्रीकन पोस्ट कॉलोनियल राइटर्स जो है ना वो हाईलाइट करते हैं प्री कॉलोनियल अफ्रीकन ट्रेडिशनल और कल्चर को। राइटर्स हम लोगों को देखने को मिलेंगे, इसमें इन्होंने अपने इसी प्ले में अफ्रीकन हिस्ट्री और कल्चर के बारे में बताया है और पोस्ट कॉलोनियल एलिमेंट के बारे में बताने की कोशिश की है और ट्रू नेचर बताई है पोस्ट कॉलोनियल अफ्रीकन कल्चर की, जहाँ लोगों को इतनी कोई खास अवेयरनेस नहीं थी उनकी कल्चर सिचुएशन के बारे में। कॉलोनाइजेशन से पहले अफ्रीकन जो थे ना वो अवेयर थे अपने कल्चरल कॉन्टेक्स्ट से, लेकिन कॉलोनाइजेशन के बाद वो बिल्कुल ही केयरलेस हो गए। क्यों? क्योंकि उन पे इन्फ्लुएंस आ चुका था कॉलोनाइजर्स का। तो फिर इसी तरह wole Soyinka ने अपनी राइटिंग्स के थ्रू अपनी कल्चरल सिचुएशंस को, उनने अपने कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को बताने की कोशिश की कि भाई हमारा कल्चर ये था, अब जो आप पे इन्फ्लुएंस है ना वो हमारा कल्चर नहीं है, किसी और का कल्चर है।
अब ये जो इनका प्ले है dance of the forest, ये इन्होंने कब लिखा था? 1960 में नाइजीरिया के इंडिपेंडेंस के डे पे। और साथ में इन्होंने ये बताने की कोशिश की थी कि इंडिपेंडेंस का असल में मतलब क्या होता है। उसमें इन्होंने इंडिपेंडेंस में ना सवालात उठाए थे कि क्या इंडिपेंडेंस ऐसी होती है। अपने इस प्ले में इन्होंने वार्न करने की कोशिश की है कि अगर हम लोग अपनी इंडिपेंडेंस को बस ऐसे ही मन, मनाते रहेंगे ना तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि इसमें हम लोगों को जो कॉलोनियल रूल की वजह से जो हमने इशू को फेस करना पड़ रहा है ना उनको एड्रेस करना भी ज़रूरी है। अब इस प्ले में जो हम लोगों को करेक्टर्स मिले थे सोल्स के, यानी कि जो गोस्ट मैंने बताए थे डेड मैन और डेड वुमन का, वो किसको हाईलाइट करते हैं कि जो भी कॉलोनियलिज्म की जो इम्पैक्ट चल रहे हैं ना, जो इम्पैक्ट पड़ रहे हैं प्रेजेंट पे, उसको हाईलाइट करते हैं। जो स्टोरी है डेड मैन की, ये क्योंकि एक रिमार्केबल सोल्जर था, कमांडर था। अब ये जो है ये कॉलोनाइजर फोर्स को शो करवा रहा है किस तरह से जो कॉलोनाइजर फोर्स जो, जो थी वो किस तरह से कॉलोनाइज्ड को फाइट करने पे मजबूर करती थी, हालांकि वो उनकी अपनी फाइट्स नहीं होती थी, ठीक है, लेकिन उनको मजबूर किया जाता था फाइट करने पे। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला करेक्टर था हमारे पास rola का करेक्टर, उसको किस तरह से Soyinka ने ना उसको क्रिटिसाइज़ किया किस तरह से कि जो rola के जो एक्शंस थे ना उसी ने लीड किया है एक डेड मैन dead women और उनके जो बच्चे की जो डेथ है ना उसी को उसी की वजह से उनकी डेथ हुई है, ठीक है। और ये जो है क्योंकि जो पास्ट में जो थी वो क्वीन थी, जो प्रेजेंट में है अब एक प्रोस्टिट्यूट है। उसके बाद ये जो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो जो प्ले है ये हम लोगों को रिमाइंडर देता है यूरोपा कम्युनिटीज़ की, ठीक है, that achieving independence does not mean forgetting the past, ठीक है। योरूबा कम्युनिटी ऐसी कम्युनिटी लाइक उनको इंडिपेंडेंस तो मिल गई है लेकिन फिर भी वो अपनी पास्ट को नहीं भूलेंगे। उनको जो भी उन्होंने सफरिंग वगैरह जो भी बर्दाश्त की हैं कॉलोनियल रूल के दौरान, वो सारी की सारी उनको याद रहेंगी। कॉलोनाइजर्स के लिए Soyinka ने क्लियर जो है वो एक मैसेज दिया है कि नथिंग रिमेन्स फॉरएवर, ठीक है, नथिंग रिमेन्स फॉरएवर। अब इस प्ले में जो डेड वुमेन और डेड मैन थे वो किस तरह से बुली होते आए अपनी पास्ट लाइफ में rola, Demoke, Adenebi और Agboreko से। अभी जो प्ले है ना ये एक बैकग्राउंड स्टेटमेंट हम लोग को देता है कि किस तरह से जो भी उन्होंने अपनी पास्ट लाइफ में किया, जो भी नाइंसाफ़ियाँ की, उस पर आके वो रिपेंट करें, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, उनको किसी को भी कोई एहसास ही नहीं हुआ कि असल में हुआ मतलब हमने किया क्या था। अब जो प्रेजेंट है वो एक साइक्लिक प्रोसेस था जिसमें पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर ये सारे के सारे आपस में इंटरकनेक्टेड थे और इसमें इन्होंने कंबाइन किया है यूरोपियन थिएट्रिकल एलिमेंट को किसके साथ, अफ्रीकन क्रिएशन मिथ्स के साथ, जिसमें कि उन्होंने ब्लेंड किया है ह्यूमन को और सुपर नेचुरल वर्ल्ड को, स्पिरिट्स वगैरह को उसमें ऐड किया, लाइक सारा कुछ सारे के सारे एलिमेंट्स मिला के उन्होंने ये प्ले को जो है ना वो बनाया। अभी जो प्ले है इसमें हम लोगों को mata kharabiu, ठीक है, जो कि डिसीजंस बना लेता था और इसने एक ऐसे इंसान को सजा दी डेड मैन को जिसने कि इसका हुक्म मानने से इनकार किया था। अब ये जो है ना ये रिफ्लेक्ट करता है एक अनइक्वल पावर डायनामिक्स के आइडिया को, जहाँ पर कॉलोनाइजर्स जो है ना वो खुद को जो थे वो इंटेलेक्चुअल बीइंग्स थे और जो जो कॉलोनाइज्ड थे बेचारे वो इंफीरियर थे। जो कॉलोनाइज्ड पीपल हैं उसको किस तरह से प्रेशराइज किया जाता था कि वो बैटल्स जो है वो लड़ें जाके, कॉलोनियल मैटर्स उनके अपने मतलब मैटर्स सारे यार उनके खुद होते थे और जाके कॉलोनाइज्ड पीपल को कहते थे कि वो लोग फाइट करें। तो ये यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे उन्होंने शो करवाया हुआ है। इसके अलावा जो पोस्ट कॉलोनियल अफ्रीकन आइडेंटिटी है उसको भी उन्होंने यहाँ पे पोर्ट्रे किया है कि जिसमें हम लोगों को Demoke का कैरेक्टर मिलता है और ये रिप्रेजेंट करता है पोस्ट कॉलोनियल कैरेक्टर्स को, जिसमें कि जिसका हम लोग को कनेक्शन मिलता है ना पास्ट और प्रेजेंट से। अच्छा भी था और बुरा भी था। पीछे जो था उसने कत्ल किया और नए जो प्रेजेंट वाली लाइफ में उसने जो थी वो half child की जान बचाई थी, ठीक है, लाइक उसने आके उसकी माँ को दोबारा उसको वापस किया था उसका बच्चा। तो एक ये गुड भी है और इवल भी है।
और ये जो बाउंड्रीज है ना बिटवीन प्रेजेंट एंड पास्ट, ये ना बड़ी ज़्यादा ब्लरीड हम लोगों को इसमें बताई गई हैं, इतने कॉम्प्लेक्स किस्म के करेक्टर्स की वजह से। उसके बाद हम लोग लिटरेरी एनालिसिस कर लेते हैं इस प्ले का कि ये जो प्ले है ना एक बहुत ही यूनिक अंदाज में लिखा है, जिसमें कि उन्होंने एक ट्रेडिशनल एस्पेक्ट्स को मिलाया है, वेस्टर्न ड्रामा की जो नॉन लीनियर और सिंबॉलिक स्टाइल है ट्रेडिशनल अफ्रीकन ड्रामा को, इन सबको कंबाइन करके एक इतना यूनिक किस्म का इन्होंने जो प्ले है वो क्रिएट किया। साथ ही साथ इन्होंने ये प्ले जो लिखा था इंग्लिश में लिखा था और इसमें इंक्लूड भी थे जो रेफरेंसेस जो दिए थे ना वो नाइजीरियन लैंग्वेज से दिए थे। और इसमें हम लोगों को दो लोकेशन देखने को मिली हैं, एक जो mata kharabiu का जो कोर्ट था ना, उसका जो पैलेस था, जो पास्ट लाइफ में जब वो जो जो aroni जो थी वो स्टोरी सुना रही थी कि सब कुछ जो था वो कैसे कैसे हुआ, तो जो वो पास्ट की जो सेटिंग थी mata kharabiu का जो पैलेस था उसकी सेटिंग थी, और जो प्रेजेंट वाली लाइफ थी वो हम लोगों को फॉरेस्ट में मिली है। अब इस प्ले का जो मेन प्लॉट है वो किसके इर्द गिर्द घूम रहा है, डेड मैन और डेड वुमन के इर्द गिर्द घूम रहा है, जिनके साथ जो पास्ट में ना बहुत ज़्यादा बुरा हुआ था। और इनको अलाउ किया जाता है कि आप लोग उनसे लाइक उनका आके सामना करो जिनको जिन्होंने आपके साथ इतना ज़्यादा बुरा किया, ठीक है। अभी जो प्ले है ये रिप्रेजेंट करता है नाइजीरियन कल्चर को और साथ में एक नाइजीरियन हिस्ट्री को भी, उसकी ट्रेडिशन को, जो जो योरूबा ट्राइब्स की जो ट्रेडिशन है उसको भी ये करता है। इस प्ले का जो प्ले राइट है ना, यानी कि wole Soyinka की बात हो रही है, इसमें इन्होंने विविड इमेजरी का यूज़ किया है, स्पेशली डांस सीन में इन्होंने विविड इमेज का यूज़ किया है, जहाँ पर डेड मैन और डेड वुमन को वेलकम किया जाता है, पर्सोनिफिकेशन वगैरह का यूज़ किया है बहुत इफेक्टिवली। मतलब ह्यूमंस को उन्होंने डिफरेंट जो है वो वेरियस एलिमेंट्स ऑफ नेचर एक हिसाब से उनको दी है। साथ में इन्होंने जो लैंग्वेज इसमें यूज़ किया है, एक ब्लेंड किया है उन्होंने पोइटिक और प्रोज राइटिंग स्टाइल को आपस में इन्होंने ब्लेंड किया है। तो वीडियो मुझे पता है काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है, लेकिन आपके सामने ही है, काफ़ी ज़्यादा लेंथी चैप्टर था और हर एक एलिमेंट को लेके चलना, हर एक पॉइंट को भी समझाना ज़रूरी था, क्योंकि पेपर कहीं से भी आ सकता है। वो आपको कह सकते हैं लिटरेरी एनालिसिस करें या पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर की नज़र से उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए क्वेश्चन आ सकता है, पेपर में summary पूछी जा सकती है, कैरेक्टराइजेशन के बारे में पूछा जा सकता है। तो मैंने एक एक चीज़ इसमें डिस्कस की है, ठीक है। तो अब पेपर में इसके बारे में कुछ भी आ जाएगा तो इंशाल्लाह आप लोग लाजमी इसको कवर कर लेंगे। तो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और इन स्लाइड्स का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।